नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। कल पूरे देश में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाई जा रही थी, लेकिन पूरे देश की जो नज़र थी, जो लाइमलाइट में रहा, वो था पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में प्रधानमंत्री मोदी का कार्यक्रम था जो कि कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल में था। विक्टोरिया मेमोरियल के इस कार्यक्रम में वहां पर mamata banerjee भी पहुंची, लेकिन mamata banerjee के मंच पर पहुंचने पर जय श्री राम के नारे लगने लगे और इन नारे लगने के बाद mamata banerjee नाराज हो गई। mamata banerjee नाराज हो गई। उसके बाद उन्होंने कहा कि ये कोई राजनीतिक कार्यक्रम नहीं है, ये देश को एक बहुत बड़ा कार्यक्रम है, एक राजकीय कार्यक्रम है। इस वजह से वो वहां से मंच से जय बंगाल करते हुए उतर गई। जय श्री राम, जिस देश की आत्मा में भगवान राम हो, वहां उस देश में अगर जय श्री राम के नारे लगते हैं तो ये एक नेता को कैसे परेशान कर सकता है?
हम्म। जी। बिल्कुल, जिस तरीके से देखा गया है, ऐसे में बीजेपी की तरफ से mamata banerjee को आमंत्रण पत्र भेजा गया था और ऐसे में मुख्यमंत्री mamata banerjee कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए पहुंची, लेकिन ऐसे में जैसे ही वो भाषण देने के लिए जा ही रही थी, जब ये भगवान श्री राम के नारे लगा दिए गए तो वो इससे इतनी खफा हो गई कि उन्होंने खुद मंच पर जाकर ये चीज़ बोली और पीछे प्रधानमंत्री मोदी भी बैठे हुए थे, उनके सामने ये चीज़ mamata banerjee ने बोली कि जिस तरीके से मेरे को बुलाकर बेइज्जत करना ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है और जय हिंद जय बंगाल का नारा देके वो वहां से चलती।
इस तरह की जो चीज़ें हैं प्रद्युम्न, उन्होंने इस मंच से ये भी कहा कि ये बहुत निंदनीय है।
बिल्कुल। हम्म।
प्रधानमंत्री मोदी सामने बैठे थे, लेकिन जब मोदी जी जब आए संबोधित करने के लिए, तब उन्होंने इस चीज़ पर कोई रिएक्शन नहीं दिया। लेकिन लोग सोच रहे थे कि शायद रिएक्शन मिलेगा, लेकिन रिएक्शन नहीं दिया।
हम्म।
उसके बाद mamata banerjee वहां से चली गई। ये उन्होंने जिस तरीके से कहा कि उनको अपमानित किया गया, ये पहली नज़र में तो अपमान जैसा नहीं दिखता, क्योंकि जय श्री राम के नारे तो कहीं भी कोई भी लगा सकता है।
हम्म।
ये ना ही सांप्रदायिक हैं, ना ही ये राजनीतिक हैं, ये इस देश की आत्मा में है। भगवान राम के अगर हम लोग नारे लगाते हैं तो इससे कैसे कोई अपमानित हो सकता है, इससे कैसे कोई बुरा मान सकता है, ये चीज़ समझ से परे है। हालांकि mamata banerjee को लेकर ये कोई पहली बार नहीं हुआ, एक और बार इससे पहले भी mamata banerjee एक रैली में गई थी, रैली में वहां पर भी जय श्री राम के नारे लगाए गए। उसके बाद वो इतनी खफा हो गई कि उन्होंने वहां पर उन लोगों की गिरफ्तारी भी करवा दी।
हम्म।
तो जय श्री राम से mamata banerjee को कड़वाहट क्यों है?
कड़वाहट शायद इसलिए भी कह सकते हैं कि जय श्री राम का नारा जो अब बीजेपी पार्टी से जोड़ा जा चुका है कि बीजेपी के जो समर्थक हैं, कार्यकर्ता हैं, वो सबसे ज़्यादा जय श्री राम के नारे लगाते हैं। ऐसे में जब वहां पर प्रधानमंत्री मोदी बैठे हुए हैं, mamata banerjee बैठी हुई हैं और mamata banerjee जब भाषण देने जाती हैं तो नारेबाजी प्रधानमंत्री मोदी के लिए की जाती है। उनकी ये सोच थी शायद, जिससे के बाद वो इतनी खफा हो गई कि उन्होंने मंच पर आके ये चीज़ सबके सामने बोल दी कि किसी को इस तरीके से बुलाना और बेइज्जत करना अच्छी बात नहीं है। तो ऐसे में mamata banerjee ने सीधी तौर पर यह चीज़ प्रधानमंत्री मोदी के लिए कही थी, क्योंकि जिस तरीके से आमंत्रण पत्र भेजा गया था, लेकिन उसके बाद भी जो कार्यकर्ता थे उन्होंने ये नारे लगाए, जिसके चलते mamata banerjee काफ़ी खफा भी हो गई हैं। लेकिन अब चुनाव भी नज़दीक है और जिस तरीके का रिएक्शन mamata banerjee का यहाँ पर सामने आया है, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ देखने वाली हो जाएगी। ये एक मुद्दा बन जाता है कि भगवान श्री राम के नारे से क्या उनको परेशानी है। ये तो भगवान का नारा है, ये तो किसी पार्टी का नारा नहीं था। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार इतनी नाराजगी क्यों, भगवान श्री राम से इतनी नाराजगी क्यों, उस नारे से इतनी नाराजगी क्यों mamata banerjee को? क्योंकि नारेबाजी हुई है, चलिए ठीक है, लेकिन किसी को भला बुरा नहीं कहा गया, किसी के बारे में कोई अपशब्द नहीं कहे, भगवान का नाम लिया गया, तो उसके पीछे जो उनकी सोच है वो यहां पर स्पष्ट तौर पर साफ बिल्कुल नजर नहीं आ रही है। कावेंद्र।
जी बिल्कुल, एक चीज़ बहुत देखने वाली है, आपने बताया कि जय श्री राम का जो नारा है उसको अब बीजेपी से जोड़कर देखा जाता है।
हम्म।
तो जब बीजेपी से जोड़कर ऐसे नारों को देखा जाएगा तो ये देश का जो चलन है वो किस तरफ जा रहा है, क्योंकि भगवा को आप बीजेपी से जोड़ के देख सकते हैं, जबकि भगवा जो है वो इस देश की शांति का प्रतीक है।
हम्म।
एक हरे रंग को आप मुसलमानों से जोड़कर देख लेते हैं, जबकि इन चीज़ों का इन चीज़ों से कोई संबंध नहीं है।
हम्म।
लेकिन ये जो जुड़ाव है, जैसे कि अब ये गुजरात का भी एक उदाहरण था, आप कल बता रहे थे कि वो एक फल जो है उसको भी अब बताया जा रहा है कि वो कमल की तरह लगता है तो उसको कमलम कर दिया जाएगा, लेकिन बताया जा रहा है जो विपक्षी पार्टियां वो कह रही हैं कि नहीं, ये कमल की तरफ नहीं लगता है, दरअसल वो बीजेपी की तरह लगता है।
जी। हम्म।
बीजेपी वाले इसलिए उसको जोड़ रहे हैं कि हर चीज को अपने रंग में रंग देना, हर चीज को अपने रंग में रंगा जाना बिल्कुल ठीक नहीं है इस देश के लिए।
हम्म।
दीवारों को भगवा रंग से पोता जाने की इस तरीके की भी चीजें हुई हैं।
हम्म।
हाँ, तो बिल्कुल ये जो चीजों को जो एसोसिएट करके देखा जा रहा है कि एक कलर को एक पार्टी से एसोसिएट करना, एक फल को एक पार्टी से एसोसिएट करना, एक फूल को एक पार्टी से एसोसिएट करना, अब एक नारे को एक पार्टी से एसोसिएट करना, ये इस देश की जो पृष्ठभूमि है, इस देश की जो रूट है, उसको कहीं ना कहीं उसको कहीं ना कहीं असर जो है उसमें देखने को मिलेगा।
हम्म।
तो इस तरह की चीजें, क्योंकि बहुत बड़े नेता हैं, ऐसा नहीं है कि कुछ छोटे मोटे या नेता हो, इससे पूरा देश की नजर थी, क्योंकि वहां पर प्रधानमंत्री मोदी भी मौजूद थे और उस देश की, और मोदी जी जो मौजूद थे उसके साथ ही उस राज्य की जो सीएम है वो भी मौजूद थी।
हम्म। हम्म।
अब ऐसे में जब इतने बड़े दो नेता मौजूद हों और इस तरह की छोटी सी चीजें हो जाए तो इससे कहीं ना कहीं जो एक मैसेज जा रहा है वो बहुत गलत जा रहा है।
हम्म। मैसेज तो गलत जा रहा है, लेकिन सबसे बड़ी बात इसमें यह भी है कि जब प्रधानमंत्री मोदी ने वहां पर भाषण दिया तो उन्होंने यहां पर इस बात का कुछ भी जिक्र नहीं किया, तो उन्होंने उस चीज़ को इग्नोर कर दिया।
बिल्कुल
लेकिन अब लोगों की नज़र में तो ये चीज़ आ चुकी थी, मीडिया की नज़र में ये चीज़ आ गई थी, तो एक ये मुद्दा बन जाता है। लेकिन ये चीज़ समझने वाली हो जाती है कि इससे पहले भी एक ऐसी ही बात हुई थी जहां पर mamata banerjee के सामने भगवान श्री राम के नारे लगा दिए गए थे, जिस तरीके से कावेंद्र आप बता भी रहे थे, तो वहां पर भी वो बहुत नाराज हो गई थी। अब दोहरा तो दी है, लेकिन mamata banerjee इस तरीके से नाराज हो गई है, उससे ये देखने वाली बात रहेगी कि आने वाले समय में अगर mamata banerjee ऐसी और रैलियां करती हैं, क्योंकि आज उन्होंने 9 किलोमीटर का लंबा एक रोड शो निकाला था, अगर ऐसे ही रोड शो अब और निकाले जाते हैं और अगर भगवान श्री राम के नारेबाजी वहां पर की जाती है तो mamata banerjee का आने वाले समय में रिएक्शन क्या होगा, यह भी जरूर देखने वाली बात हो जाती है। क्योंकि अब सबके जहन में चीज आ गई है कि mamata banerjee के सामने अगर आप भगवान श्री राम के नारे लगा देते हैं तो वो उस चीज को अपनी बेइज्जती के तौर पर लेती हैं, क्योंकि उनके ये साफ शब्द थे कि आ, किसी को आमंत्रण पत्र देकर बुलाना और उसकी बेइज्जती करना ये ठीक नहीं है, ये शोभा नहीं देता।
जी बिल्कुल, प्रधानमंत्री मोदी का कार्यक्रम था, राजकीय कार्यक्रम था, राजनीति यहाँ पर नहीं होनी चाहिए थी।
हम्म।
लेकिन जिस तरीके से पश्चिम बंगाल से बीते कई दिनों से तमाम खबरें आ रही हैं जहां पर mamata banerjee बनाम बीजेपी लड़ाई जो है बहुत टक्कर वाली है, तो ऐसे में जब मंच पर, ये राजकीय मंच था, यहाँ पर सीएम की भी एक गरिमा होती है, यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी की भी एक गरिमा होती है, ऐसे मंच पर जाकर कोई जय श्री राम के नारे लगाता है और बदले में mamata banerjee जो हैं, जो वहां की मुख्यमंत्री हैं, वो नाराजगी जाहिर करती हैं।
हम्म।
तो ऐसे में ये आपको नहीं लगता कि ये कहीं ना कहीं ऐसा भी हो सकता है कि जो वहां पर जो पार्टी का जो कद बढ़ रहा है, बीजेपी का कद बढ़ रहा है, उससे कहीं ना कहीं बौखलाहट तो नहीं है ये?
हम्म। हम्म। हाँ। बौखलाहट बिल्कुल कहा जा सकता है कावेंद्र, क्योंकि अभी बीते दिनों आपने भी देखा है, सभी लोग देख रहे हैं कि जिस तरीके से शुभेंदु अधिकारी जो काफ़ी वरिष्ठ नेता हैं वो टीएमसी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो जाते हैं। टीएमसी के वन मंत्री भी बीजेपी में शामिल होने की बात यहाँ पर चर्चाएं सामने आ रही हैं, उन्होंने टीएमसी से अपना त्यागपत्र दे दिया है। तो ऐसे कई नेता हैं जो अब उसको छोड़ रहे हैं टीएमसी को और अब बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं उनके अंदर वो चिड़चिड़ापन, वो कर, जो कड़वाहट आप जिक्र कर रहे हैं, एक बौखलाहट जिक्र कर रहे हैं, तो वो बिल्कुल देखने को मिल रही है, क्योंकि उनके चेहरे पर आज वो चीज साफ तौर पर झलक आई थी। अब लेकिन झलक तो आई है, वो चीज सब लोगों की नजर में भी आ गई है। तो अब बीजेपी इस पर किस तरीके का रिएक्शन देती है ये जरूर देखने वाली बात होगी।
जी बिल्कुल, यहाँ पर प्रोपेगेंडा बहुत समझ में आता है।
हम्म।
प्रोपेगेंडा बनाने की बड़ी कोशिश की जाती है। जब चुनाव पास में आते हैं तो वहां पर उससे पहले ही उस राज्य में हवा बहने लगती है। हवा बहती है प्रोपेगेंडा की कि पश्चिम बंगाल में क्या है, पश्चिम बंगाल में भी हिंदू मुस्लिम के नाम पर डराया जा रहा है।
जी। हम्म।
ये mamata banerjee की पार्टी भी कर रही है और इधर पर ये बीजेपी पार्टी भी कर रही है।
हम्म।
तो ये तमाम चीजें जो हैं वहां पर हवा में बयार एक बहती है, जहां पर लोगों को इस तरह की चीजें समझाई जाती हैं। जैसे उत्तर प्रदेश के जब चुनाव होते हैं तो अभी उत्तर प्रदेश के चुनाव दो हज़ार बाईस में होंगे, उससे पहले अभी वहां पर हवा बहाई जा रही है आम आदमी पार्टी की तरफ से कि स्कूलों की स्थिति बहुत खराब है, हम स्कूल बेहतर करके देंगे।
हम्म।
बीजेपी की तरफ से बहाई जा रही है कि यहां पर विकास नहीं हुआ, विकास हम करके देंगे।
हम्म।
वहीं अखिलेश यादव जो है वो बताते हैं कि नहीं, विकास तो दरअसल वो था जो हमने किया था, जो हमने जो हमेशा वो एक रोना रोते हैं, जो रोना आपको पता होगा वो एक्सप्रेसवे का, तो एक्सप्रेसवे उन्होंने कहा है कि एक्सप्रेसवे हमने बनाया तो ऐसा विकास हम करके देंगे।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये जो हवा की जो बयार बहती है ये वही बयार अब West Bengal में बह रही है। तो पश्चिम बंगाल में जो पूरा जो कार्यक्रम चल रहा है, जो एक घटनाक्रम मैं बोलूंगा इसको, ये जो पूरा चल रहा है, जो सिलसिला जारी है, ये उसी का पार्ट लगता है।
हम्म।
ये बिल्कुल भी अलग नहीं लगता है, ये रैंडम रिएक्शन नहीं लगता है, ये उसी का पार्ट है। क्योंकि mamata banerjee जब स्टेज पर चढ़ती हैं तो नारा लगाने की भी जरूरत नहीं थी, बता दूं आपको, नारा लगाने की कतई जरूरत थी, लेकिन नारा लगा भी दिया गया तो ये कोई गलत चीज नहीं थी, सांप्रदायिक नारा नहीं है, ये इस देश की आत्मा का नारा है।
हम्म। हम्म।
तो अगर नारा लग जाता है तो एक मुख्यमंत्री को इस तरीके से झटपटाहट नहीं दिखानी चाहिए थी, नाराजगी नहीं जाहिर करनी चाहिए थी।
हम्म।
उन्हें तो मतलब उन्हें इसके विपरीत उन्हें तो खुश होना चाहिए था कि वो मंच पर जब जा रही हैं तो जय श्री राम के नारे लग रहे हैं, तो ये तो देश को गुलजार करने वाली चीजें हैं।
हम्म।
लेकिन ऐसे में जब वहां की मुख्यमंत्री नाराज हो जाती हैं तो वहां के लोगों के बीच में क्या मैसेज जाता है कि क्या इस नारे को नेगेटिव वे में देखा जाए, जो इस नारे, जो इस देश की आत्मा का नारा है।
हम्म। बिल्कुल, इसमें एक खास बात यह भी हो जाती है कि अगर जब वो मंच पर थी और जय श्री राम के नारे लग रहे थे, तो इसमें सहयोग में वो भी अगर जय श्री राम का नारा लगा देती तो उनकी ही वहां पर जो प्रतिष्ठा है वो और बढ़ जाती।
बिल्कुल।
वो खुद वहां पर ये दिखलाती कि वो भी बीजेपी का जो नारा जिस तरीके से लोग बोलते हैं और जो हमारे देश के कण कण में भगवान श्री राम बसते हैं, अगर वो वहां पर ऐसा नारा लगा देती तो उनकी जो प्रतिष्ठा है वो बहुत ज़्यादा निखर कर सामने आती और लोग उनसे आकर्षित भी होते। लेकिन जिस तरीके का उनका रिएक्शन सामने था तो वो रिएक्शन कुछ इस तरीके का सामने आया है कि अगर आप भगवान श्री राम के नारे लगाते हैं तो वो चिड़चिड़ा जाती हैं, वो बौखला जाती हैं। अब उसकी बौखलाहट के पीछे वजह क्या है ये अभी तक स्पष्ट नहीं है, क्योंकि जिस तरीके के मैंने आपको पहले ही बताया कि कई ऐसे मंत्री हैं जो छोड़ चुके हैं टीएमसी को, बीजेपी में जा रहे हैं, बीजेपी का वहां पर कद बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं जो डर है वो ममता दीदी का अब निकल कर सामने आ रहा है।
जी बिल्कुल, जब इस तरह के नारों को लेकर विवाद होता है, जब इस तरह के नारों को लेकर जब बड़े नेता जब इसके अगेंस्ट में दिखते हैं तो ये इस देश की अंतरात्मा पर चोट करता है।
हम्म।
इससे पहले भी आप देखा होगा एआईएमआईएम के जो असदुद्दीन ओवैसी जी हैं, उन्होंने कहा था कि भारत माता की जय नहीं बोलूंगा, चाहे चाकू रख दो, तो इस पर भी बड़ा विवाद हुआ था।
हम्म। जी।
ऐसा बोलने से क्या संकोच, भारत माता की जय बोलने में क्या संकोच, किस तरह का डर?
हम्म।
ये तो इस देश के हर हिंदुस्तानी को बोलना चाहिए। ये कोई वो नहीं है, किसी का कॉपीराइट नहीं है नारों पर। जय श्री राम बोलने में क्या संकोच है? जय श्री राम पर किसी का कॉपीराइट नहीं हो सकता।
हम्म।
जय श्री राम इस देश का नारा है, हर व्यक्ति को, हर सिटीजन को, हर कोई बोलना चाहिए, हर किसी को बोलना चाहिए। इसमें ना तो धार्मिक एंगल है, ना ही राजनीतिक एंगल है। ये 135 करोड़ हिंदुस्तानियों का नारा है, इस पर किसी का कॉपीराइट नहीं है, कोई इसका कस्टोडियन नहीं है।
हम्म।
लेकिन ममता बनर्जी ने यह चीज करके, आज जो ममता बनर्जी ने किया वो साबित कर रहा है कि दरअसल ये जो नारा है ये भाजपा का नारा है, और ऐसे में पोलराइजेशन हो ना हो, क्यों ना हो।
हम्म। बिल्कुल, आपने अभी ओवैसी का जिक्र किया कि आ, मैं भारत माता की जय नहीं बोलूंगा लेकिन चाकू रखवा लूंगा।
बिल्कुल
तो ऐसे में ओवैसी से एक सवाल ये पूछना चाहिए कि जिस तरीके का उन्होंने ये अपना बयान दिया, ऐसे में हम ये नहीं बोल रहे हैं कि आप जय श्री राम बोलो, आप जिस भूमि पर रहते हैं, जिस भारत की भूमि पर रहते हैं, उसकी माता को जय करने के लिए बोल रहे हैं, तो इसमें क्या हर्ज है। लेकिन वो अपने आप को कट्टर मुस्लिम बताते हैं, तो यहाँ पर हिंदू मुस्लिम की तो बात ही नहीं है, ये तो हम भारत भूमि की बात कर रहे हैं, लेकिन वो नहीं करते। तो कहीं ना कहीं ये भी एक दर्शाता है कि जब चुनाव पास में आते हैं तो अपनी पब्लिसिटी करनी है तो कुछ ऐसा बयान दे दो कि लोग आपकी तरफ देखें, लेकिन कभी-कभी ऐसे बयान आप पे ही उल्टे पड़ जाते हैं। जैसे ममता बनर्जी ने जो अभी रिएक्शन दिया, वो कहीं ना कहीं रिएक्शन उन पर जो आने वाले चुनाव हैं उसका थोड़ा असर तो बिल्कुल देखेगा। कावेंद्र, क्या कहते हैं आप?
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, बिल्कुल, यह असर दिखेगा। और एक और बात, दर्शकों के लिए चीज हम लोग बहुत आसान कर देते हैं कि नारों में डिफरेंशिएट करना बहुत जरूरी है। जैसे कि पार्टी का नारा किस तरह से देखा जाता है, जब प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास, तो ये बीजेपी पार्टी का ही नारा है, ये सरकार का नारा है, लेकिन पार्टी जो सत्ता में है बीजेपी है, तो ये बीजेपी का नारा है। लेकिन जय श्री राम बीजेपी का नारा नहीं है और ना ही कभी हो सकता है। ये 135 करोड़ हिंदुस्तानियों का नारा है। तो ऐसे में जब ममता बनर्जी जब मंच से इस तरह की जब चीजें करती हैं तो कहीं ना कहीं बहुत गलत मैसेज जाता है, जो कि इस देश में नहीं जाना चाहिए।
हम्म।
एक बड़े नेता के तौर पर आपके पास बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ जाती हैं।
बिल्कुल।
एक बहुत बढ़िया मूवी थी, उसमें भी प्रद्युम्न इस तरह की बातें थी कि with great power comes great responsibilities.
हम्म। hmm.
तो आपके पास अगर सत्ता है ताकत है, आप लोगों तक रीच है आपकी, तो आपको उस रिस्पॉन्सिबिलिटी का भी एहसास होना चाहिए, आप उतने ही रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए।
हम्म।
इस तरह की चीज़ें से जो मैसेज जा रहा है वो गलत मैसेज जा रहा है, रॉन्ग मैसेज मैसेज जा रहा है। जैसे कि अभी कुछ दिनों पहले यहाँ के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने किया था वैक्सीन को लेकर, जब उन्होंने कहा था कि ये वैक्सीन हम नहीं लगाएंगे, ये बीजेपी की वैक्सीन है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे नेता जब इस तरह की गलतियां करते हैं तो ये जो जमीन पर जो चीजें पहुंचती हैं वो बहुत गलत मैसेज पहुंचता है, और ऐसे में नुकसान किसी का हो ना हो, पार्टी का हो ना हो, देश का नुकसान जरूर हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन इसमें एक खास बात यह भी है कावेंद्र कि अभी हाल ही में कुछ घंटे बीते होंगे, अखिलेश यादव ने एक ट्वीट किया।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
दरअसल वो एक्सप्रेसवे से गुजर रहे थे, इलाहाबाद की बात है, अब तो प्रयागराज हो गया है।
हम्म हम्म।
तो मैंने ये शब्द इसलिए बोले, अमरूद खरीदे इधर गाड़ी से उतरकर, अमरूद खरीदते हैं तो वो ये चीज़ पूछते हैं अमरूद वाले से कि भाई ये इलाहाबादी अमरूद है या प्रयागराज वाले अमरूद हो गए हैं, इनका भी नाम बदल दिया गया है।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
और बाकायदा उन्होंने ये चीज़ ट्वीट की है और ये लाइन लिखी गई है। तो आप सोच सकते हैं कि नाम बदलने से, नारों से किस तरीके की राजनीति हो रही है आजकल।
बिल्कुल, व्यंग मारना ठीक है, लेकिन मैसेज क्या पहुंच रहा है इसको भी बहुत जरूरी है कि ध्यान में केंद्रित में रखें।
हम्म।
इस तरह की चीजों से जो अखिलेश यादव ने किया वो कहीं ना कहीं सांप्रदायिक चीजों को जन्म देता है।
हम्म। हम्म।
इलाहाबादी को इस एंगल से देखा जाता है तो प्रयागराज को इस एंगल से देखा जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
इलाहाबाद मुसलमान हो जाता है और प्रयागराज कैसे हिंदू हो जाता है, ये हमारी समझ से परे है।
हम्म।
हालांकि इस तरह की चीजें जब ये बड़े नेता करते हैं तो रॉन्ग मैसेज तो जाता ही जाता है, लेकिन इस देश की जो एक संप्रभुता है, इस देश की जो संप्रभुता है, जो इस देश का जो जुड़ाव है, यूनिटी है, डाइवर्सिटी है, उसको कहीं ना कहीं चोट पहुंचती है, और उसको जो चोट पहुंच रही है उसके जिम्मेदार ये नेता ही है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, क्योंकि जब आपकी इतनी फैन फॉलोइंग होती है, आपके पीछे इतनी बड़ी पार्टी है, आप उसके इतने वरिष्ठ नेता हैं, आपके पीछे तमाम कार्यकर्ता हैं, अगर आप ऐसे रिएक्शन देंगे तो ना जाने उनके दिमाग में किस तरीके का वो चीज़ क्लिक करेगी, फिर वो लोग किस तरीके से रिएक्शन देंगे, तो प्रभाव बहुत पड़ता है। इसलिए ये हमेशा सोच के रखना चाहिए कि आप इतनी बड़ी पोस्ट पर हैं तो आप जब भी अपना रिएक्शन दें तो बड़ा ही सोच समझ के दें। और जो आज रिएक्शन mamata banerjee का सामने आया, हम तो यही कहेंगे, खासकर अगर पर्सनल राय की पूछी जाए तो पर्सनल राय मेरी तो यही रहेगी कि वो भगवान श्री राम का नारा था, भगवान श्री राम के लिए बोला गया था, तो इसमें हिंदू मुस्लिम या फिर किसी भी पार्टी को इन्वॉल्व करना या अपने आप को बेइज्जत महसूस करना वो बिल्कुल गलत था, क्योंकि उसमें ऐसा कुछ था ही नहीं। लेकिन mamata banerjee ने ना जाने इस तरीके की क्यों रिएक्शन दिया, ये तो वो ही जानती हैं, आने वाले समय में हो सकता है बता भी दें।
बिल्कुल, अगर नारे के बदले वो नारा लगा देती तो कितना ज़्यादा इस चीज़ को आगे बढ़ के देखा जा सकता था, लेकिन खैर ऐसा हुआ नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
और ऐसा ना होने के बाद वहां पर यह चीज़ बहुत चर्चा का विषय रहा कि इस पर प्रधानमंत्री मोदी क्या बोलेंगे अब, लेकिन मोदी जी ने कोई रिएक्शन नहीं दिया, पूरी तरीके से इस चीज़ को इग्नोर किया और बाकी तमाम चीज़ों पर उन्होंने बात की, देश को लेकर बात की और उन्होंने अलग अलग मुद्दों पर, कई मुद्दों पर भी बात की।
हम्म। हम्म।
लेकिन सोशल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया के दौर में तो छोटी छोटी क्लिप भी बन जाती है प्रद्युम्न, तो उस क्लिप को लेकर तमाम तरीकों से उसको वायरल किया गया।
बिल्कुल।
कल से लेकर अभी तक हमने सोशल मीडिया को खंगाला था इससे पहले, देखिएगा आपने कितने लंबे लंबे टेक्स्ट थे, कितने पोस्ट लिखे गए थे।
हम्म। कितने, बहुत, बिल्कुल, बहुत सारे।
तो सोशल मीडिया की आंखों से आप नहीं बच सकते।
हम्म।
तो इस तरह की चीजों से जब वो सोशल मीडिया पर है, क्योंकि एक पैरेलल वर्ल्ड चल रहा है, एक सोशल मीडिया की पैरेलल दुनिया चल रही है, वहां पर यह मैसेज बहुत तेजी से वायरल हो रहा है, जो कि मेरी नजर में और आपकी नजर में भी प्रद्युम्न बेशक गलत है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। तो फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।